आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question से हिसाब से पूछा गया है कि इनमें से आपका कौन सा कंटेन करता है मैक्सिमम नंबर ऑफ atoms, ये आपसे पूछा गया है भाई। सो, देखो फर्स्ट मेरे पास क्या है आपका 32 ग्राम ऑफ सॉलिड सल्फर। अगर मैं सॉलिड सल्फर की बात करती हूँ तो सॉलिड सल्फर होता है बेसिकली एसिड, फाइन। सो ये देखा जाता है कि किसी भी एक मोल ऑफ सब्सटेंस में हमारे पास अवोगेड्रो नंबर ऑफ क्या होते हैं, atoms होते हैं, मल्टीप्लाई आपकी एन होता है, एन होता है एटॉमिसिटी, क्लियर। सो एसिड मॉलिक्यूल है तो इसकी एटॉमिसिटी क्या हो जाएगी, मतलब इसकी एन की वैल्यू क्या होगी, 8, फाइन। सो यहाँ पर अगर मुझे आपके मैक्सिमम नंबर ऑफ atoms निकालने हैं तो सबसे पहले मोल्स निकालने होंगे। सो मोल्स कैसे निकालोगे, मोल्स आपके इक्वल हो जाएंगे 32 डिवाइडेड बाय, आपको यहाँ पर क्या करना होगा, अगर मेरे पास क्या है सॉलिड सल्फर, तो उसका मोलर मास क्या होता है आपका 256 होता है, राइट। सो इसके जो नंबर ऑफ मोल्स होंगे ये आपके क्या हो जाएंगे, देखो ये हो जाएगा आपका 32 divided by 32 divided by 256, right. So that will be equal to 0.125 moles, clear. So ये मेरे पास क्या है, इसके मोल्स निकल कर आ गए हैं, राइट। अब अगर मैं नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ, सो यहाँ पर मुझे आपके नंबर ऑफ atoms निकालने होंगे। सो आपके जो नंबर ऑफ atoms होंगे वो बेसिकली आपके क्या हो जाएंगे, it will be 0.125 into Avogadro number आप कर लीजिए और मल्टीप्लाई हमें 8 भी करना होगा क्योंकि एटॉमिसिटी लेनी है, राइट। सो ये हो जाएगा आपके पास इंटू आपके पास क्या 6.022 इंटू आपके पास क्या 8, क्लियर। सो ये आपका निकल कर आया 6.022 into ten to the power 23 atoms only, right. Next है 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन गैस, ये हमारा फर्स्ट केस था। सेकेंड केस क्या है, 32 gram of oxygen gas, oxygen gas होती है आपकी O2, clear. सो इसके मोल्स अगर मैं निकालूंगी, सो 32 वेट है और 32 ही इसका मोलर मास होता है, सो 1 मोल। सो इसमें भी मेरे पास जो नंबर ऑफ atoms होंगे वो आपके कितने होंगे, क्योंकि एक मोल में तो अवोगेड्रो नंबर ऑफ atoms ही हमारे पास प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट बोला गया 32 gram of sulphur vapours, right. So ये सेम केस रहेगा हमारे पास, यहाँ पर भी हम सल्फर एसिड ही लेकर चलेंगे वेपर फॉर्म में भी। सो यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, अगर मैं बात करती हूँ नंबर ऑफ atoms, अगेन आपके पास क्या है अवोगेड्रो नंबर ऑफ atoms रहेंगे, राइट। नेक्स्ट बोला है 32 मोल ऑफ ऑक्सीजन गैस। तो देखो 32 मोल, सो एक मोल में होते हैं Avogadro number of atoms, तो 32 मोल अगर मैं ले रही हूँ ऑक्सीजन गैस की, तो उसमें कितने हो जाएंगे, it will be 6.022 into 32, that is 192.7 into ten to the power 23 आपके क्या होंगे, atoms होंगे। सो ऑप्शन 4 करेक्ट होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।